हेलो दोस्तों, Lucent Madhya Pradesh gk के डेली टॉप क्वेश्चन में आपका welcome है दोस्तों। तो ये वीडियो का नौवां पार्ट है दोस्तों, इससे पहले भी आठ पार्ट बनाए जा चुके हैं दोस्तों, वो भी आप चैनल पे जाकर देख सकते हैं। तो यहाँ डेली मिलने वाला आपको टॉप सेलेक्टेड क्वेश्चन मिलने वाले हैं, जो कि आने वाले सभी परीक्षाओं के लिए काफ़ी उपयोगी साबित होने वाले हैं। तो सभी क्वेश्चन आपको रट लेना दोस्तों, बिल्कुल भी मिस नहीं करना, इस वीडियो को पूरा वीडियो देखना है। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज का ये वीडियो। क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में फड़के स्टूडियो किस जिले में है? ऑप्शन नंबर ए है ग्वालियर में, बी ऑप्शन है रेवा में, सी ऑप्शन है धार में, डी ऑप्शन है भोपाल में। तो कहाँ स्थित है फड़के स्टूडियो? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, धार जिले में स्थित है। नेक्स्ट हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार मध्य प्रदेश के खेलों से संबंधित नहीं है? ऑप्शन नंबर ए है विक्रम अवार्ड, बी ऑप्शन है विश्वामित्र अवार्ड, सी ऑप्शन है एकलव्य अवार्ड, डी ऑप्शन है शिखर अवार्ड। तो कौन सा पुरस्कार मध्य प्रदेश के खेलों से संबंधित नहीं है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, जो शिखर अवार्ड है वह खेलों से संबंधित अवार्ड नहीं है। इसके अलावा विक्रम, विश्रम, विश्वामित्र और एकलव्य ये तीनों ही खेलों से संबंधित पुरस्कार है। नेक्स्ट हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा हाईवे मध्य प्रदेश से नहीं गुजरता है? ऑप्शन नंबर ए है N H three, B option है N H four, C option है एन एच बारह, डी ऑप्शन है एन एच पिचहत्तर। तो कौन सा हाईवे नहीं गुजरता है मध्य प्रदेश से? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है option number B, N H four highway नहीं गुजरता है। नेक्स्ट हमारा, मध्य प्रदेश में कितने ज्योतिर्लिंग है? ऑप्शन नंबर ए है एक, बी ऑप्शन है दो, सी ऑप्शन है तीन, डी ऑप्शन है चार। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कुल मिलाकर दो ज्योतिर्लिंग स्थित है मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट हमारा, मध्य प्रदेश के उस्ताद आमिर खान क्यों प्रसिद्ध है? ऑप्शन नंबर ए है सितार वादक के लिए, बी ऑप्शन है वीणा वादक के लिए, सी ऑप्शन है शहनाई वादक के लिए, डी ऑप्शन है ख्याल गायन के लिए। तो किसके लिए प्रसिद्ध है उस्ताद आमिर खान? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ख्याल गायन के लिए प्रसिद्ध है उस्ताद आमिर खान। नेक्स्ट हमारा गोटमार मेला मध्य प्रदेश के किस जिले में लगता है? ऑप्शन नंबर ए है बालाघाट जिले में, बी ऑप्शन है सियोनी जिले में, सी ऑप्शन है छिंदवाड़ा जिले में, डी ऑप्शन है खंडवा जिले में। तो किस जिले में लगता है गोटमार मेला? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, छिंदवाड़ा जिले के अंदर लगता है गोटमार मेला। नेक्स्ट हमारा मध्य प्रदेश सरकार की सबसे पुरानी जल विद्युत परियोजना कौन सी है? ऑप्शन नंबर ए है बनसागर परियोजना, बी ऑप्शन है इंदिरा सागर योजना, सी ऑप्शन है गांधी सागर योजना, डी ऑप्शन है रानी अवंतीबाई सागर योजना। तो कौन सी सबसे पुरानी जल विद्युत परियोजना है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, गांधी सागर योजना है, जो कि सबसे पुरानी जल विद्युत परियोजना है। नेक्स्ट हमारा सबलगढ़ का किला मध्य प्रदेश के किस जिले में है? ऑप्शन नंबर ए है मुरैना जिले में, बी ऑप्शन है ग्वालियर जिले में, सी ऑप्शन है इंदौर जिले में, डी ऑप्शन है भोपाल जिले में। तो किस जिले में स्थित है सबलगढ़ का किला? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, मुरैना जिले के अंदर स्थित है सबलगढ़ का किला। क्वेश्चन हमारा बचपन बचाओ आंदोलन की शुरुआत 1980 में मध्य प्रदेश में किस शख्स ने की थी? ऑप्शन नंबर ए है शंकर दयाल शर्मा ने, बी ऑप्शन है कैलाश सत्यार्थी ने, सी ऑप्शन है लता मंगेशकर ने, डी ऑप्शन है जया बच्चन ने। तो किसने शुरुआत की थी बचपन बचाओ आंदोलन की शुरुआत सन 1980 में? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है option number B, Kailash Satyarthi ने इसकी शुरुआत की थी।
नेक्स्ट हमारा, मध्य प्रदेश में कितने केंद्रीय विश्वविद्यालय स्थित है? ऑप्शन नंबर ए है एक, बी ऑप्शन है दो, सी ऑप्शन है तीन, डी ऑप्शन है चार। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, कुल मिलाकर दो केंद्रीय विश्वविद्यालय है। नेक्स्ट नंबर किस जिले को आंवला जिला घोषित किया गया है? ऑप्शन नंबर ए है जबलपुर को, बी ऑप्शन है पन्ना जिले को, सी ऑप्शन है सतना को, डी ऑप्शन है डिंडोरी को। तो किस जिले को घोषित किया गया है? आंवला जिला घोषित है। तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, पन्ना जिले को आंवला जिला घोषित किया गया है। नेक्स्ट हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी नदी मध्य प्रदेश में नहीं है? ऑप्शन नंबर ए है चंबल नदी, बी ऑप्शन है बेतवा नदी, सी ऑप्शन है नर्मदा नदी, डी ऑप्शन है गोदावरी नदी। तो कौन सी नदी मध्य प्रदेश की नहीं है? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, जो गोदावरी नदी है ये आंध्र प्रदेश के अंदर बहती है और ये मध्य प्रदेश की नदी नहीं है। नेक्स्ट हमारा, धार के दुर्ग का निर्माण मुस्लिम शासक ने करवाया था। ऑप्शन नंबर ए है अकबर ने, बी ऑप्शन ऑप्शन है अलाउद्दीन खिलजी ने, सी ऑप्शन है मोहम्मद तुगलक ने, डी ऑप्शन है मोहम्मद शाह ने। तो किस मुस्लिम शासक ने निर्माण करवाया था धार के दुर्ग का? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, मोहम्मद तुगलक ने इसका निर्माण करवाया था। नेक्स्ट हमारा, उस्ताद अलाउद्दीन खां किस स्थान से संबंधित है? ऑप्शन नंबर ए है देवास से, बी ऑप्शन है बुरहानपुर से, सी ऑप्शन है ग्वालियर से, डी ऑप्शन है मेहर से। तो किस स्थान से संबंधित है उस्ताद अलाउद्दीन खां? तो इसमें हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, मेहर स्थान से संबंधित है।